नमस्कार दोस्तों, ये द Medieval Indian History का तीसरा पार्ट है। इसमें हम इस चैप्टर का जो एक्सरसाइज है, जैसे कि MCQ, ट्रू फॉल्स और जो क्वेश्चन आंसर है, इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। और इसका Part 1, Part 2 आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, तो यदि ना देखे हो तो वहाँ से देख सकते हैं। तो एक्सरसाइज शुरू करते हैं। तो पहला इसमें चार ऑप्शन है, MCQ टाइप का क्वेश्चन है, जिसमें पहला है we can divide the history of the world into तीन ऑप्शन, इसमें थ्री पीरियड्स, इसमें पहले से टिक लगा हुआ है तो थ्री, थ्री पीरियड्स इसमें सही हो जाएगा। और कौन कौन सा थ्री पीरियड, तो एक तो है ancient, A N C I E N T ancient, दूसरा है मेडिवल और तीसरा है मॉडर्न। दूसरा प्रश्न, which of these are the literary source of the history. जैसे हिस्ट्री के सोर्सेज में देखेंगे दो प्रकार के सोर्सेज होते हैं, एक होता है लिटरेरी सोर्स और दूसरा होता है आर्कियोलॉजिकल सोर्स। लिटरेरी सोर्स में भी दो तरीके के सोर्स होते हैं, एक होता है इंडिजिनस सोर्स, एक होता है, अ, सोर्सेज फ्रॉम ट्रैवलर्स, जो फॉरेन ट्रैवलर्स हैं उनके द्वारा जो, अ, लिखा गया है वो सोर्स होता है, होता है लिटरेरी में। तो इन चार में से जो इंस्क्रिप्शंस वाला है ये नहीं होता, ये आर्कियोलॉजिकल स्रोत होता है। कॉइन्स आर्कियोलॉजिकल, अ, सोर्स होता है, मॉन्यूमेंट्स भी आर्कियोलॉजिकल सोर्स होता है, but account by foreign travellers ये अपना लिटरेरी सोर्स में आ जाता है। Which of the middle period of history, यानी मेडिवल पीरियड हिस्ट्री का कौन सा होता है, कब से कब तक होता है। तो आपको पता है इंडिया का अगर मेडिवल पीरियड देखेंगे तो वो एट्थ सेंचुरी से लेकर के एटीन्थ सेंचुरी तक है, यानी कि अगर हम सन के रूप में देखें तो सन 700 से लेकर के सन 1700 या 1750 तक मोटी मोटा हम मान करके चलते हैं। तो इस चार विकल्प में यदि देखें तो 300 से 950 ये तो कतई नहीं होगा, 1757 से 1947 ये कतई नहीं होगा, 1757 से 1940 ये भी कतई नहीं होगा। तो 700 से लेकर 1700 तक है, लेकिन अगर 1026 से 1756 ये ऑप्शन में है तो ये ज़्यादा सही है, लेकिन ये तीन तो निहायत ही गलत हैं, तो ये तीन नहीं होंगे, तो यही सही मान लिया जाएगा। चौथा प्रश्न, Babur used this term to describe geography and natural vegetation of the subcontinent, यानी बाबर, बाबर ने अपने जो बाबरनामा है उसमें किस वर्ड को डिस्क्राइब किया है ज्योग्राफी नेचुरल वेजिटेशन के संदर्भ के संदर्भ में। तो क्या इंडिया को डिस्क्राइब किया है? तो नहीं, क्योंकि उस समय इंडिया नाम का कोई शब्द नहीं था। और जम्बू द्वीप इसका भी डिस्क्राइब, डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया है, मतलब डिस्क्राइब नहीं किया है। और, अ, भारतवर्ष इसको भी नहीं लिखा है उन्होंने, तो हिंदुस्तान टर्म का प्रयोग किया है बाबर ने अपने बाबरनामा वाले, अ, जो मेमोयर्स है, आत्मकथा।
Babur's famous memoirs originally written in, जो बाबर की फेमस मेमोयर्स है जिसका नाम है बाबरनामा, वो किस भाषा में लिखा हुआ है? तो क्या वो उर्दू में लिखा हुआ है? तो नहीं। फारसी में लिखा है? तो नहीं। हिंदी में लिखा है? तो नहीं। टर्की में लिखा हुआ है, जो टर्किश लैंग्वेज है उसमें बाबरनामा लिखा हुआ है। और छठा प्रश्न MCQ में, Marco Polo who visited South India the latter part of this thirteenth century, तो अपना ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। Fill in the blanks. During the medieval period spread in India, तो क्या चीज़ स्प्रेड इन इंडिया? तो Islam, I S L A M, Islam spread in India, ये सही हो जाएगा। Second question, the history of India can be divided into three periods, एक हो जाएगा एंशिएंट, एक हो जाएगा मेडिवल, एक हो जाएगा मॉडर्न। फिर थर्ड वाला question, the medieval period in India can be divided into two phases, जो मध्यकालीन भारत है उसको भी दो फेजेस में हम डिवाइड कर सकते हैं, एक अर्ली मेडिवल पीरियड में और दूसरा जो सल्तनत पीरियड है, सल्तनत पीरियड। एक तो इसमें अर्ली पीरियड में हम कह सकते हैं और दूसरा एक होता है Mughal period, M U G H A L. ये जो अर्ली मेडिवल पीरियड दिया हुआ है इसका मतलब कि मोटी मोटा सल्तनत पीरियड, और जो मुगल पीरियड है ये हो जाएगा सेकंड वाला। मीन्स मेडिवल पीरियड को दो फेजेस में डिवाइड करते हैं, एक medieval period, early medieval period और दूसरा होता है मुगल पीरियड। फिर चौथा प्रश्न, the coming of the Muslims led to the growth of a, यानी जब मुस्लिम्स इंडिया में आए तो क्या चीज़ बढ़ा भारत में, किस प्रकार का कल्चर बढ़ा? तो मिक्स्ड कल्चर बढ़ा, M I X E D, mixed culture. और इसी मिक्स्ड कल्चर को हम कंपोजिट कल्चर भी बोल सकते हैं, C O M P O S I T E, composite culture. Composite culture बोलें या मिक्स्ड कल्चर बोल लें, दोनों में से एक सही है, यानी मिश्रित संस्कृति पनपी भारत में। The fourteenth century poet use the word Hind, तो हिंद शब्द का प्रयोग फोर्टीन सेंचुरी में किस पोएट ने किया था? तो उनका नाम था Amir Khusro, A M I R, Amir Khusro, K H U S R O. Sixth वाला question, coins have given useful information regarding the state polity and economy during the Sultanate and the Mughal period. इसमें भी हो जाएगा M U G H A L, Mughal period. अब फिर ट्रू फॉल्स में आ जाएंगे। इसमें फर्स्ट वाला है, the medieval period in India began from the seventh century and continued till the eighteenth century, तो ये पूरी तरीके से सही है।
Next question, the term Hind was used in the thirteen century by Minhaj Siraj. तो ये अपना गलत है। हिंद वर्ड का प्रयोग जो थर्टीन सेंचुरी में किया गया था, और पहली बात तो अमीर खुसरो के द्वारा हिंद वर्ड का प्रयोग किया गया था। मिन्हाज सिराज ने हिंदुस्तान टर्म का प्रयोग किया था। तो ये बात तो सही कि मिन्हाज सिराज ने टर्म का प्रयोग किया था थर्टीन सेंचुरी में, लेकिन वो टर्म था हिंदुस्तान, ना कि Hind. Third question, Babur's Ain Akbari and Akbarnama are the two most important works dealing with reign of Akbar. तो ये भी पूरी तरीके से सही है, true. Fourth question, Sarbas were people who copied manuscripts by hand. तो क्या वो सरबस होते हैं जो मैन्युस्क्रिप्ट्स को अपने हाथों से लिखते हैं? तो हिंदी में एक वर्ड आता है जिसको उर्दू टाइप को बोलते हैं, तो वो हस्तलेखन करते हैं, कलम नवीसी ऐसा करके कुछ वर्ड होता है, वो प्रयोग किया जाता है उनके लिए, या हैंड राइटर बोल रहे हैं, तो एक स्पेशली वर्ड उनके लिए चलता है। तो वो क्या सर्प्स होता है? तो ऐसा इस बुक में तो कहीं लिखा नहीं हुआ कि उसके लिए कौन सा टर्म का प्रयोग किया जाता है, लेकिन हाँ, जो मैन्युस्क्रिप्ट को कॉपी किया जाता है तो वो हाथ के द्वारा ही कॉपी किया जाता है, that is called manuscript, यानी कि एन ओल्ड डॉक्यूमेंट या book that was written in या रिटन बाय हैंड। तो इसका आप बता सकते हैं कि इसका ट्रू होगा या फॉल्स होगा। पांचवा, we do not find inscriptions for the period after 700। क्या हम सन 700 के बाद किसी प्रकार का इंस्क्रिप्शंस नहीं पाते हैं? इंस्क्रिप्शंस मतलब होता है जो पत्थरों पे उत्कीर्ण किया जाता है, जैसे कि अशोक ने उत्कीर्ण करवाया था। तो क्या सन 700 के बाद हमें नहीं मिलता ये सब चीज़ें? तो सन 700 के पहले तो मिलता है, ये बात सही है। 700 के बाद नहीं मिलता तो ये बात सही नहीं है, क्योंकि उसके बाद भी मिलता है, बिल्कुल मिलता है। तो ये हो जाएगा फॉल्स। छठा, temples are a rich source of religious and cultural history, यानी जो मंदिर होते हैं वो धार्मिक और सांस्कृतिक इतिहास के एक महत्वपूर्ण स्रोत होते हैं। तो ये भी बात पूरी तरीके से ट्रू है, सही है। मैच द फॉलोइंग नेक्स्ट, इसमें बताना है जैसे जामा मस्जिद कहाँ पर है, तो दिल्ली में है, ये तो सही लगा है। फिर बाबरनामा किसकी रचना है, तो ये बाबर की रचना है। माउंट आबू ये कहाँ पर है, तो ये राजस्थान में एक रिलीजियस प्लेस है। आ, बचा आईने अकबरी और एक बचा अल्बेरूनी। तो सामने सामने तो नहीं होगा, अल्बेरूनी का ही हो जाएगा तहकीक हिंद, और आईने अकबरी का हो जाएगा अबुल फजल। तो इस तरीके से Matching हो जाएगा।
अब क्वेश्चन आंसर आ गया। पहला क्वेश्चन है write the impact of geography on Indian history. तो इसका आंसर हम कैसे स्ट्रक्चर कर सकते हैं, बहुत शॉर्ट टाइप ऑफ आंसर लिखा हुआ है यहाँ पे, तो इसका मीनिंग भी बताते चलेंगे। थ्रू आउट इट्स अर्ली हिस्ट्री, तो क्वेश्चन फिर से पढ़ लें, write the impact of geography on Indian history, यानी कि भारतीय इतिहास पर यहाँ के भूगोल का क्या प्रभाव पड़ा, क्या इम्पैक्ट पड़ा। तो पहले इंट्रोडक्शन टाइप का हम कुछ बताएंगे। यहाँ पे आप हेडिंग डाल सकते हैं introduction, I N T R O D U C T I O N, introduction. और फिर ऐसे विवरण चिन्ह बना लेंगे, फिर ये चीज़ लिखेंगे जो यहाँ पर लिखा है, through out its early history, यानी कि पूरे इतिहास में यदि देखा जाए, mankind constantly moved from one hostile environment to more favourable living conditions. यानी पूरे इतिहास में यदि देखा जाए तो मानव सभ्यता लगातार मूव की है एक खराब प्लेस से एक अच्छे प्लेस की ओर, यानी अपने पसंद पसंदीदा जगह की ओर, फेवरेबल लिविंग कंडीशंस जहाँ पर हैं वहाँ पर वो मूव करता रहता है। जहाँ पर उसकी अच्छी दशाएं मिलेंगी, जहाँ पर पानी मिलेगा वहाँ पर मूव कर जाएगा, जहाँ पर रहने की अच्छी दशाएं मिल जाएंगी वहाँ पर रहने लगेगा, जहाँ भोजन का प्रबंध हो जाएगा तो वहाँ पर रहने लगेगा। तो ये हॉस्टाइल है, H O S T I L E, hostile. The topography यानी जो जलवायु होता है, जो मौसम होता है, ये सब चीज़, या जो खेती वगैरह होता है, एग्रीकल्चर, वो चीज़। The topography of the land यानी भूमि की जो उपज है, टोपोग्राफी है, फसल का पैटर्न है, वो चीज़। The topography of the land, availability of water यानी पानी की उपलब्धता, एंड द क्लाइमेट और वहाँ की जलवायु are the factors that have played a crucial role in the growth of human settlements. यानी मानव के आवास के लिए जो फैक्टर्स होते हैं, कारक होते हैं, वो कौन-कौन से होते हैं? तो वहाँ की टोपोग्राफी, लैंड की यानी कि स्थिति क्या है, उर्वर मिट्टी है कि अनुपजाऊ मिट्टी है, पानी की उपलब्धता कैसा है और वहाँ की जलवायु कैसी है। तो ये सब ज्योग्राफी वाले चीज़ होते हैं जिससे वहाँ के हिस्ट्री पर प्रभाव पड़ता है। कुछ और भी फैक्टर्स हैं जैसे कि हिल्स एंड माउंटेन्स, ये भी एक फैक्टर्स होते हैं। जहाँ पर पहाड़ियाँ या पर्वत होंगे तो वहाँ पर जाहिर सी बात है पानी की उपलब्धता अच्छी खासी रहेगी और बहुत सारी जैविक विविधता वहाँ पर भी देखने को मिलेगा, बायोडाइवर्सिटी देखने को मिलेगा।
दूसरा पॉइंट है फर्टाइल लैंड यदि रहेगा तो वहाँ पर एग्रीकल्चर अच्छी मात्रा में होगी और लोग बहुत डेंस पॉपुलेशन वहाँ पर रहेगा। Third, rivers provides life sustaining waters to its inhabitants, यानी यहाँ रहने वाले लोगों को जो रिवर्स हैं, नदियाँ, वो लाइफ सस्टेनिंग वाटर्स प्रोवाइड करती हैं जिससे वो लोग रह सकें। Dense forest flora and fauna, यानी जहाँ पे घने जंगल रहेंगे वहाँ पे फूल और पत्तियाँ, विविध प्रकार के जो औषधियाँ होती हैं वो उपलब्ध होंगी। इसके अलावा पोर्ट्स, यानी कि जो बंदरगाह हैं, तो उससे अगर पोर्ट्स रहेगा तो ट्रेड हो सकेगा, जिससे अलग-अलग देशों में जा कर के हम दूसरे के कल्चर्स को बोरो कर सकेंगे। इसके अलावा यदि वहाँ पर रॉकी माउंटेन्स है, एक पॉइंट ये भी लिख सकते हैं, रॉकी माउंटेन्स हैं, तो उससे हमें बिल्डिंग मटेरियल्स मिल जाएंगे जिससे हम बहुत मजबूत भवन बना सकेंगे। तो ये था इस पहले प्रश्न का आंसर। सेकंड क्वेश्चन है, what major historical developments took place in Indian history during medieval India, यानी मध्यकालीन भारत के समय में कौन से, अ, बड़े हिस्टोरिकल डेवलपमेंट्स हुए हैं वो बताना है। तो ये क्वेश्चन लिखने के बाद जब आप आंसर लिखेंगे तो वहाँ पर सबसे पहले ये चीज़ लिखेंगे, पहले इस, इस लाइन को लिखेंगे कि major historical developments took place in Indian या Medieval Indian History, या ये चीज़ major historical developments took place in Indian history during medieval India are, पहले मेजर से लेकर के इंडिया तक लिखेंगे, उसके बाद लिखेंगे आर ए आर ई, ऐसे करके डैश कर देंगे। फिर नेक्स्ट लाइन में पहला पॉइंट लिखेंगे कि मिक्स्ड कल्चर आया, यानी कंपोजिट कल्चर, मिश्रित संस्कृति मिली because of Muslims. और दूसरा क्या, अ, डेवलपमेंट हुआ कि इंटरेक्शन बढ़ा, लोगों से मेल जोल बढ़ा बिटवीन, पूरा लिख लीजिएगा इसे B E T W double E N, between. तो इंटरेक्शन बिटवीन रीजन्स, यानी जो अलग-अलग प्रदेश हैं जैसे कि नॉर्थ और साउथ, तो नॉर्थ और साउथ के बीच में इंटरेक्शन हुआ। इसके अलावा रिलीजन्स यानी धर्म जो हैं हिंदू मुस्लिम्स, इनके बीच में इंटरेक्शन हो पाया। अगला क्या, अ, डेवलपमेंट हुआ, मेजर डेवलपमेंट हुआ, वो हुआ ट्रेड, क्योंकि अरब से जब बहुत सारे लोग आए, टर्की से बहुत सारे लोग आए, अ, या कह लें मंगोलिया से आए, तो इससे ट्रेड के जो पोर्ट्स हैं उसके माध्यम से ट्रेड बढ़ा।
और क्या मेजर डेवलपमेंट हुआ? भक्ति, ये भक्ति की spelling B H A K T I, तो भक्ति सूफी मूवमेंट्स ये बढ़ा, जिससे स्प्रेड यानी फैला the message of devotion to God, यानी कि ईश्वर से प्रेम करने का संदेश फैला, and kindness towards all human beings, और सभी मानव सभ्यता के प्रति दयालुता का भाव हो, तो ये विचार भक्ति और सूफी मूवमेंट्स के माध्यम से फैला। तो ये मेजर डेवलपमेंट रहे थे during medieval India. Next question है, what did Hindu, what did Hindustan stand for in medieval times, यानी मध्यकालीन भारत के समय में हिंदुस्तान जो टर्म था वो किस चीज़ को व्याख्यायित करता था या किस चीज़ को डिस्क्राइब करता था। तो इसका आंसर, अ, सबसे पहले इस तरह लिखेंगे कि Hindustan terms used for different perspective by the different writers. तो सबसे पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन टाइप लिखेंगे, एक हेडिंग बना सकते हैं ऐसे इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में ये लिखेंगे कि Hindustan terms used by the different writers, uh, for different type of, uh, references. उसके बाद नेक्स्ट, uh, लाइन में एक पॉइंट ऐसे बनाएंगे, अकॉर्डिंग टू मिनहाज सिराज, यानी मिनहाज सिराज के अनुसार जो कि थर्टीन सेंचुरी के लेखक थे, Hindustan meant the areas of Punjab, Haryana and Ganga Yamuna Doab. Doab मतलब क्या होता है? दोआब लिखा हुआ इसमें दो आब, दोआब मतलब होता है कि एक नदी यहाँ से आ रही है, आबो हवा, जैसे उर्दू में एक वर्ड भी चलता है आबो हवा, तो आब मतलब होता है पानी, एक पानी यानी कि एक रिवर यहाँ से बह रही है, एक रिवर यहाँ से बह रही है, और दोनों रिवर कहीं आकर के मिल गई, तो इसके बीच का जो लैंड है ये, इसी लैंड को बोलते हैं दोआब वाला एरिया। जैसे गंगा नदी यहाँ से ऐसे उत्तराखंड से निकल रही है, फिर जाएगी बे ऑफ बंगाल में, यमुना रिवर इधर उत्तराखंड से निकल रही है और जाकर के हरियाणा यहाँ पे इलाहाबाद में मिल जाएगी, तो इसके बीच का जो पूरा एरिया है इसे कहेंगे गंगा, गंगा यमुना दोआब। तो मिन्हाज सिराज का मीनिंग ये था, अ, हिंदुस्तान टर्म के लिए। फिर बाबर जब आए फिफ्टींथ सेंचुरी में, अ, यानी 1500 में, सिक्सटींथ सेंचुरी में, तो Babur used the term Hindustan in Baburnama to describe geography, पूरा लिख दीजिएगा इसे, geography, fauna and culture of Indian subcontinent. Indian subcontinent, I N D I A N, Indian, और फिर subcontinent, S U B C O N T I N E N T. Indian subcontinent मतलब होता है भारतीय उपमहाद्वीप। तो ये दो, अ, रेफरेंस है, तो आप इसको इतना लिख सकते हैं इसमें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, how are travelogues an important literary source, यानी कि जो यात्री रहे हैं वो साहित्यिक स्रोत के कैसे एक महत्वपूर्ण साधन रहे हैं। जैसे आपको पता है लिटरेरी सोर्स दो प्रकार के होते हैं, एक इंडिजिनस यानी जो भारतीयों के द्वारा लिखी गई हैं, भारतीयों के अनुभव रहे हैं, और जो यात्रियों के अनुभव रहे हैं यानी कि जो ट्रैवलर रहे हैं उनके अनुभव जो वो लिखते हैं अपने मेमोयर्स में, तो उसको बोल देते हैं कि, अ, रिटन बाय ट्रैवलर्स या फॉरेन अकाउंट। तो इसका आंसर इस प्रकार से दिया जा सकता है, travellers from abroad give us interesting information regarding the political, social and economic conditions. बस इतना सिंपल सा आंसर कि जो फॉरेन, अ, ट्रैवलर्स होते हैं अब्रॉड से, विदेश से आए हुए, वो हमें यहाँ के पॉलिटिकल, यहाँ के सामाजिक और यहाँ के आर्थिक स्थितियों के बारे में इंटरेस्टिंग फैक्ट्स इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। दो एग्जाम्पल यहाँ पर लिख देंगे ऐसा कि अल बेरूनी एक लेखक थे और राइटर थे, इन्होंने किताबुल हिंद को लिखा था, इसमें उन्होंने महमूद गजनी के बारे में नॉलेज प्रोवाइड किया। मार्को पोलो आया था जो कि अपने मेमोयर्स में साउथ इंडिया के बारे में लिखा था थर्टीन सेंचुरी के भ्रमण के दौरान। ये पांचवा प्रश्न दोबारा से रिपीटेड है, तो छठा क्वेश्चन पे देखेंगे, what were the epigraphic source, describe them, यानी एपिग्राफिक सोर्सेज क्या हैं उनको आप डिस्क्राइब भी कीजिए। तो इसका आंसर लिखने में सबसे पहले आप हेडिंग ऐसे बना सकते हैं एपिग्राफी, फिर ब्रैकेट में ऐसे लिख लेंगे फील्ड ऑफ स्टडी, यानी कि यह एक अध्ययन का क्षेत्र होता है। साइड में छोटे-छोटे चित्र बना सकते हैं, एक इस टाइप का पत्थर आप बना लें जिसमें कुछ लिखा हुआ हो, तो बगल में आप ऐसे लिख सकते हैं कि ये स्टोन है, एस टी ओ एन ई, और इसमें कुछ लिखा हुआ है यानी कि राइटिंग्स हैं, W R I T I N G S, writings हैं। और इतना कर लेने के बाद फिर इसके बारे में लिखेंगे, epigraphy is the study of inscriptions, यानी एपिग्राफी जो होता है वो इंस्क्रिप्शंस का अध्ययन होता है। इंस्क्रिप्शंस मतलब वही कि पत्थरों पर के कोई उत्कीर्णित चीज़ है तो उसको पढ़ना, जैसे कि अशोक ने अपने समय में खुदवाया था, बहुत सारे, अ, पत्थर पे उत्कीर्णित करवाया था। तो ep-, epigraphy is the study of inscriptions और एपिग्राफ्स एज राइटिंग।
फिर it is a science of identifying graphemes, clarifying their meanings, यानी कि जो हमें ग्राफीम्स मिलते हैं, ग्राफ मिलते हैं कहीं लिखा हुआ, जैसे कि ग्राफ मतलब कि कुछ खींचा हुआ चीज़ है, उत्कीर्ण चीज़ है, खुदरी हुई चीज़ है, आ, किसी पत्थर पे लिखा हुआ है, तो वो ग्राफीम्स हो गया। तो उसको क्लैरिफाई देयर मीनिंग्स, उसका क्या मीनिंग है उसको क्लैरिफाई करना, क्योंकि उस समय के लैंग्वेज को शायद हम इस समय ना पढ़ पाएँ, तो उसको क्लैरिफाई करने के जो प्रोसेस होता है। फिर क्लासीफाइंग देयर यूजेस, उसके क्या प्रयोग हैं उसको क्लासीफाई करना यानी कि वर्गीकृत करना। अकॉर्डिंग टू डेट्स, डेट्स और वहाँ के जो सांस्कृतिक कंटेक्स्ट हैं, संदर्भ हैं, उसके संदर्भ में हमें उसको क्लैरिफाई और क्लासीफाई करना होता है। एंड ड्राइंग्स कंक्लूजन्स, और उसका क्या निष्कर्ष निकला उस बात का, वो चीज़ हमें ड्रॉ करना होता है। About the writing and the writers, जो लिखा हुआ है उसके और जिसने लिखा है उसकी क्या चीज़ें हैं, क्या लिखना चाहा है, तो उस समय के सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में उसको क्लैरिफाई, क्लासीफाई करना और एक कंक्लूजन निकालना, ये काम होता है एपिग्राफी में। तो बस इतना आंसर लिख देंगे तो एपिग्राफी वाला क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। तो ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो चुका है, डन। Part 1 part 2 डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं। अब इसके बाद सोशल स्टडी का जो अदर चैप्टर्स हैं उसको डिस्कशन करेंगे आगे के समय में। तो in this video it's enough to discuss and analyse the topic of the Indian medieval history. So we will meet in another video. Thanks for watching till the end. नमस्कार, जय हिंद।